Hey hello guys, how are you? I hope you all are doing so so great. और आज की देखो वीडियो बड़ी खास होने वाली है, जिसके अंदर मैं आप सभी के लिए देखो PPT लेकर आया हूं। और इस PPT के माध्यम से हम सभी उन सवालों के जवाब जानेंगे कि हम क्लास 12 के बाद आखिर क्या-क्या कर सकते हैं, हमारे पास क्या स्कोप हो सकते हैं। देखो पूरी की पूरी PPT आपके सामने देखो पहले रिवील करता हूं, हर एक बात हम बड़ी डिटेल से बड़ी डीप से सब कुछ देखो जानेंगे। अब ये जो PPT है वो आपको मैं देने भी वाला हूँ, उपलब्ध भी करवाने वाला हूँ। कहाँ पर आपको इस वीडियो के डिस्क्रिप्शन के अंदर मेरे Telegram channel का लिंक मिलेगा, आपको उस चैनल की लिंक पर क्लिक करके चैनल को सबसे पहले देखो ज्वाइन करना है। ज्वाइन करने के बाद ये PPT देखो आपको वहां पर मिलेगी। अब इस PPT के अंदर भी देखना आप सभी को नीचे यहाँ पर मेरे इंस्टाग्राम अकाउंट का लिंक दे रखा है, यहाँ पे मेरे यूट्यूब अकाउंट का और यहाँ पे मेरे फेसबुक पेज का लिंक है। आप सभी इंस्टाग्राम पे मुझे देखो फॉलो करेंगे, यूट्यूब पे मुझे सब्सक्राइब करेंगे और फेसबुक पे जो हमारा पेज है Insta Guruji, इसको जरूर जरूर सबको लाइक करना है। इस पूरी वीडियो के अंदर देखो हम लोग क्या बात करने वाले हैं, what to do after class twelfth. अब देखो बहुत से बच्चे होते हैं, केवल आप ही ऐसा नहीं है, मैं आपको पहले देखो क्लियर कर देता हूं, जो इस स्टेज पर आकर ये सोचते हैं कि अब हम आगे हमारा क्या कर, होगा या हम आगे चलकर क्या करेंगे। तो देखो सब कुछ आपको जवाब जो है आपके सारे के सारे इसी वीडियो के अंदर मिलने वाले हैं। तो शुरू करते हैं। देखो सबसे पहले आप सभी के लिए मैं कुछ लिख कर आया हूं, उसको थोड़ा सा एक बार उच्चारित करना चाहूंगा। First of all let me clear that this question is very common among all the students at this stage. So first of all sit relax because you are not alone. और अगर आप अलोन होते भी तो भी कोई दिक्कत वाली बात नहीं, क्योंकि मैं आप सभी के देखो साथ हूँ। अब देखो शुरुआत करते हैं कि आफ्टर 12th आपके पास क्या क्या स्कोप, आप लोग क्या क्या कर सकते हो। तो देखो सबसे पहले अपन मोटा मोटी का अंदाजा ले लेते हैं इस PPT वाली इस स्लाइड के माध्यम से कि आप 12th करने के बाद आप इंजीनियरिंग फील्ड में जा सकते हैं, आप मेडिकल फील्ड में जा सकते हैं, आप डिग्री के लिए जा सकते हैं, आप एनडीए के लिए जा सकते हैं, आप टीचिंग फील्ड में जा सकते हैं या अदर कोई फील्ड है उनमें जा सकते हैं। अब यहाँ पर मैं आपको एक चीज़ क्लियर कर देता हूँ, मैं केवल साइंस स्ट्रीम की बात नहीं कर रहा, मैं सबकी बात करूंगा। मतलब साइंस वाले बच्चे नहीं सोचे कि सर फिजिक्स पढ़ाते हैं तो केवल साइंस वाले बच्चों की ही बात करेंगे, जो आर्ट्स से बिलोंग करते हैं, जो कॉमर्स से बिलोंग करते हैं, अपन उनकी भी देखो थोड़ी थोड़ी बात करें, थोड़ी थोड़ी क्या सारी की सारी बातें आप करें देखने वाले हैं इस वीडियो के अंदर। अभी देखना जो इसके अंदर सबसे बड़ा जो स्कोप आता है, सबसे पहले जो मैंने नंबर पे लिखा है वो है हमारा इंजीनियरिंग। तो हम इसी सीक्वेंस में देखो लेकर चलते हैं। सबसे पहले हम देखो बात करते हैं इंजीनियरिंग की। तो देखो इंजीनियरिंग है कि आप सभी जानते हो, अभियंता बनते हो आप, इंजीनियर बनते हो, इंजीनियरिंग बड़ा स्पेलिंग इतनी बड़ी है तो एक पद भी देखो डेफिनेटली बहुत बड़ा एक ओहदा होता है, बहुत बड़ा पद होता है। अब देखो अगर मैं बात करूं अच्छी खासी इंजीनियरिंग अगर आपको करनी है तो इसके लिए आपको अपने देखो चार साल जो है वो अपने ड्यूरेशन के देने पड़ते हैं, यानी चार साल के अंदर आप इंजीनियर, अच्छे इंजीनियर बन सकते हैं। दूसरी बात आपकी एलिजिबिलिटी क्या है, तो आपके पास फिजिक्स, केमिस्ट्री और मैथ्स होनी चाहिए क्लास 12th के अंदर। आप इलेवन 12th जो है वो फिजिक्स, केमिस्ट्री, मैथ्स के साथ में आप फुलफिल किए हुए होने चाहिए। अब बात करते हैं यहाँ पर जाने के देखो तरीके क्या है, तो इसके लिए देखो काफ़ी सारे एंट्रेंस एग्जाम्स होते हैं। जैसे अपन बात करें जेई की बात करते हैं, आईआईटी जेई का जो एग्जाम होता है वो सबसे कॉमन एग्जाम होता है। इसके अलावा बिटसेट होता है, बिट्स पिलानी का आपने नाम सुना होगा, ठीक है। तो वहाँ पर जाने के लिए यहाँ का एंट्रेंस एग्जाम ये है बिट्स पिलानी की। देखो जो चार चार ब्रांचेज है जिसमें से तीन हमारे इंडिया में है और एक दुबई के अंदर भी, आप सभी जानते हैं इस बात को। एमसेट होता है, तो इस तरह के बहुत सारे देखो एग्जाम्स होते हैं। अब जब आप इन एग्जाम्स को क्लियर करते हुए सारे के सारे एंट्रेंस टेस्ट है, इनको क्लियर करने के बाद देखो आपके पास इतने सारे विकल्प निकल कर आते हैं कि आप इनमें से किसी एक क्षेत्र में जाकर अपनी इंजीनियरिंग को कर सकते हो। जैसे सी एस ई जो कंप्यूटर साइंस इंजीनियरिंग आप वहाँ पर जा सकते हो, आप आईटी सेक्टर में जा सकते हो, आप ईसीई में जा सकते हो, आप सिविल सेवाओं के अंदर जा सकते हो। सिविल सिविल सेवाएँ एक तो देखो वो होती है जो प्रशासनिक सेवाएँ होती है, यहाँ पर देखना जो सिविल इंजीनियरिंग है उससे मेरा अर्थ है जैसे आपने सुना होगा जो सड़कें बनाने का काम है, जो कॉन्ट्रैक्ट बेस पे होता है, जो पुल बनाते हैं, ये जो सारे आपके जो कंस्ट्रक्शन बेस्ड जो काम होते हैं ना वो सारे सिविल इंजीनियरिंग के अंतर्गत आते हैं, तो आप वहाँ पर जा सकते हैं। इसके अलावा आपके पास देखो विकल्प निकल कर आता है, बहुत ही अच्छा विकल्प जिसको कि मैं भी बहुत ज़्यादा पसंद करता हूँ, वो है मैकेनिकल इंजीनियरिंग। इसके बाद chemical engineering, aeronautical engineering, aerospace engineering. अगर आप सभी का देखो अंतरिक्ष में बड़ा इंटरेस्ट है, बड़ा रुझान है, तो आप डेफिनेटली देखो इस ओर जा सकते हैं। इसके बाद बात करूँ एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग, ये भी बहुत अच्छा देखो एक विकल्प आप, आपके लिए निकल कर आता है, क्योंकि आजकल आप सभी को पता है ऑर्गेनिक फार्मिंग को बहुत ज़्यादा महत्व दिया जा रहा है, सरकार भी इसके लिए अनुदान देती है, बैंक अलग से इसके लिए देखो लोन आपको देती है, तो ये एक अच्छा क्षेत्र आपके देखने को मिल सकता है। आज ही दैनिक भास्कर की न्यूज़ के अंदर ये बात आई भी है कि दो आईआईटी से पढ़े हुए दो विद्यार्थी थे, विद्यार्थी क्या कहेंगे उनको, वो इंजीनियर बन चुके थे और उसके बाद तीन साल उन्होंने जॉब की, उसके बाद अब लगातार दो साल से वो क्या कर रहे थे, रिसर्च कर रहे थे और ऑर्गेनिक फार्मिंग करते हैं कोटा के अंदर और भीलवाड़ा के अंदर, और अब पूरे भारत के अंदर उन्होंने अपने जो शाखाएं वो बनाने का जो सोचा है और चालीस लाख पर महीने का टर्नओवर करने का उनका प्लान है। तो देखो एग्रीकल्चरल इंजीनियरिंग के अंदर भी आप लोग जा सकते हो। इसके बाद देखो बात करते हो तो हमारे पास है automobile engineering, biomedical, biotechnology, ceramic engineering, industrial engineering, environmental engineering, marine engineering, mining engineering, silk and textile engineering. तो देखो इतने सारे आपके पास स्कोप आते हैं, चुनना आपको कि आपको करना क्या है। मैंने आपको बताया देखो यहाँ पर जाने का तरीका क्या है कि आपको यहाँ पर इनमें से कोई एक एंट्रेंस टेस्ट जो वो देना पड़ता है। ये एंट्रेंस टेस्ट आप लोग पास करके फिर आप आईआईटी के थ्रू या फिर किसी भी अलग जो संस्थान है, जैसे आप मैं बात करूँ बिट्स पिलानी, तो उनके थ्रू आप प्रवेश करते हो और इनमें से आप किसी एक विशेष क्षेत्र के अंदर अपनी जो इंजीनियरिंग है वो कंप्लीट कर सकते हो। तो बहुत ही अच्छा सुनहरा अवसर आप सभी के लिए इंजीनियरिंग करने का है। तो मेरी ओर से आप सभी को भावी भविष्य की शुभकामनाएं। आगे चलते हैं, हम बात करते हैं मेडिकल फील्ड की। तो देखो इसके लिए जो एलिजिबिलिटी आपकी वो है पीसीबी यानी फिजिक्स केमिस्ट्री के साथ में आपके पास बायोलॉजी यहाँ पर होनी आवश्यक है। इसके बाद बात करते हैं कि इसके अंदर फील्ड क्या क्या है। तो देखो इसको मैंने लगातार तीन भागों के अंदर डिवाइड कर रखा है। अब पहला जो पार्ट है इसका वो इंपॉर्टेंट पार्ट है, पाँच साल आपको ड्यूरेशन अपनी देनी पड़ती है। मेडिसिन के लिए देखो आप लोग बनते हो, इसको हम डॉक्टर के नाम से उपाधि जो होते हैं डॉक्टर की उपाधि के नाम से जानते हैं। तो अगर आप में से कोई मेरा प्यारा साथी साथी नहीं अगर जाना चाहे डॉक्टर की ओर, तो देखो डॉक्टर की राह जो वो यहाँ से आपके लिए निकल कर आती है। इसके लिए आपको देखो एंट्रेंस टेस्ट देने पड़ सकते हैं जो पढ़ते ही हैं एक्चुअली, नीट है, पीएमटी है, एमसेट है, तो ये कुछ एंट्रेंस टेस्ट होते हैं जिनके बेसिस के ऊपर आप डायरेक्ट जो आपकी कॉलेज होते हैं, मेडिकल कॉलेज होते हैं, उनके अंदर दाखिला ले सकते हो। उसके बाद अपनी जो डॉक्टरी है उसको कंप्लीट कर सकते हो। तो इसके अंदर देखना आपके पास एमबीबीएस एलोपैथिक जो कि जनरली सबसे ज़्यादा अभी यूज़ हो रही है एलोपैथी, आप सभी जानते हो। इसके बाद B U M S Unani, Unani के अंदर काफ़ी अच्छा स्कोप निकल कर आता है, भारत सरकार भी इसके लिए देखो अनुदान आप सभी को दे रही है। B A M S Ayurveda, Ayurveda की ओर बड़ा रुझान देखो इंजीनियरों तो काफ़ी ज़्यादा बढ़ रहा है, काढ़े वगैरह की काफ़ी ज़्यादा डिमांड जो बढ़ी है। फिर B N Y S neuropathy, neuropathy भी एक काफ़ी अच्छा देखो स्कोप आपके लिए निकल कर आता है। B D S, B D S आप सभी जानते हो जो डेंटिस्ट होते हैं, जो दंत चिकित्सक होते हैं, तो आप अगर इस फील्ड में जाना चाहें तो आपके लिए बी डी एस भी एक अच्छा स्कोप निकल कर आता है। देन मैं बात करूँ B P T physiotherapy, physiotherapy is going to be the largest scope in this पूरी, जो आपका पूरा मेडिसिन करियर है। फिजियोथेरेपी आगे चलकर बहुत ज़्यादा देखो डेवलप करने वाला है, बहुत ज़्यादा ग्रो होने वाला है, तो ये आपके लिए काफ़ी अच्छा एक स्कोप हो सकता है। इसके अलावा B V S C veterinary, veterinary यानी पशु चिकित्सक जो होते हैं उसके थ्रू आप यहाँ पर देखो जा सकते हैं। ये पूरे के पूरे आपके पास डॉक्टर बनने के जो स्कोप है वो है। अब मैं बात करता हूँ अलाइड हेल्थ सर्विसेज की, जो कि दो से तीन साल आपको यहाँ पर देखो देने पड़ेंगे, लेकिन आपके पास काफ़ी अच्छे देखो स्कोप्स यहाँ पर निकल कर आते हैं। आप बैचलर ऑफ फार्मा कर सकते हो, बी फार्मा आप कर सकते हो, बीएससी नर्सिंग आप कर सकते हो। बीएससी नर्सिंग के अंदर आपके पास काफ़ी अच्छे स्कोप है। डॉक्टर के बाद इनका पद होता है जो कि डॉक्टर के साथ एज असिस्टेंट देखो काम करते हैं और उनके साथ रहते हैं। बीएससी फिजिशियन असिस्टेंट आप रह सकते हो, जो फिजिशियन डॉक्टर होते हैं ना उनके साथ एज असिस्टेंट आपको रहने का मौका मिल सकता है। डीएमएलटी कर सकते हो, इसको बीएमएलटी के नाम से भी कई जगह जानते हैं, ठीक है, तो ये आप लोग कर सकते हैं। बीएससी मेडिकल लैब टेक्नीशियन अगर आपको करनी हो तो ये भी देखो आपके पास विकल्प निकल कर आते हैं। तो मतलब मेरा ले दे के कहने का जो अर्थ है, इस पूरी वीडियो के अंदर मैं आपको वो सारे छुपे हुए जो हिडन स्कोप्स होते हैं जो हमें नहीं पता होते उन सब के बारे में आपको बताऊंगा और डिटेल से हम देखो एक एक की बारीकी से चर्चा भी करेंगे। तो यहाँ पर आपको ये सारी चीज़ें देखने को मिलती है। फिर हम बात करें तो पैरामेडिकल स्टाफ की। अगर आपको जो मेडिकल है उस मेडिकल से देखो पैरा का अर्थ होता है कि किसी चीज़ के समांतर जो चलता है, तो जो आपके मेडिकल ये देखो पूरा इंफ्रास्ट्रक्चर जो चलता है इसके साथ साथ इसके समांतर ये पैरामेडिकल अभी चलता है। पैरामेडिकल के अंदर जैसे मान लो डॉक्टर ने कह दिया अभी एक्सरे करवा के लाओ, एमआरआई करवा के लाओ या फिर आप एक्स सोनोग्राफी करवा के लाओ, तो देखो ये पूरा का पूरा जो पैरामेडिकल है फील्ड वो इसके अंतर्गत आता है, जिसके अंदर आपके देखो डायलिसिस टेक्नीशियन आ सकता है, ईसीजी टेक्नीशियन आ सकता है, एक्सरे टेक्नीशियन आ सकता है, ऑपरेशन थिएटर टेक्नीशियन आ सकता है, एमआरआई टेक्नीशियन आ सकता है। तो बहुत सारे इसके अंदर देखो वो भी फील्ड निकल कर आते हैं जो इनको अपन पैरामेडिकल स्टाफ के नाम से जानते हो। पैरामेडिकल आप इस फील्ड के अंदर जा सकते हो। तो ये पूरा है। अगर आपको इंटरेस्ट है मेडिकल फील्ड में आने का तो इतने सारे देखो आपके पास संभावना है, अपार संभावना आपके पास निकल कर आती है, ठीक है। आगे बात करते हैं। अब देखना मेरे प्यारे साथियों, अगर आप लोग चाहें कि मैं बारहवीं के बाद नए डॉक्टर बनना चाहता, नए मेरा इंजीनियरिंग के अंदर कोई इंटरेस्ट है, मुझे तो डिग्री करनी है, मुझे तो आगे अपने सब्जेक्ट को ही डीप से जाके पढ़ना है, तब अपन देखो डिग्री की ओर जाते हैं। अब जो डिग्री होती है ये आपके पास तीन साल का एक पूरा कोर्स होता है। इस तीन साल के कोर्स के अंदर अगर देखना आपके पास आर्ट्स है मेरे प्यारे साथियों, तब आप देखो बीए की ओर अपना जो प्रस्थान है वो कर सकते हो। ये आपके पास देखो बीए एक स्कोप निकल कर आता है यहाँ पे। इसके बाद बीएससी अगर आपके पास साइंस है तो आप बैचलर ऑफ साइंस की तरफ जा सकते हो, और देन आपके पास अगर कॉमर्स है, सॉरी अगर आपके पास कॉमर्स है तो आप बीकॉम की ओर देखो अग्रसर हो सकते हो। अब देखो अपन बात करते हैं यहाँ पर अपने पास स्कोप क्या क्या निकल कर आते हैं। आपके पास देखो H E P, H E P का अर्थ क्या है, यहाँ पर एच से अर्थ है हिस्ट्री से, ई का मतलब इकोनॉमिक्स और पी का मतलब पॉलिटिकल, यानी बहुत सारे आपके पास सब्जेक्ट है आर्ट्स के अंदर भी, तो आप उनमें से किसी भी एक सब्जेक्ट, किसी भी तीन, किन्हीं भी तीन सब्जेक्ट का कॉम्बिनेशन जो वो लेकर और अपनी जो बी ए उसको कर सकते हो।
फिर मैं बात करता हूँ एचटीपी, ठीक है, इकोनॉमिक्स हो गई, साइकोलॉजी हो गई, जो कि काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट है। साइकोलॉजी को डिमांड इसकी काफ़ी ज़्यादा बढ़ने वाली है, भले फिर वो आर्मी के सेक्टर में हो, भले फिर वो मेडिकल के सेक्टर में, फिर भले ही वो स्कूल्स के सेक्टर में हो, यानी हर जगह साइकोलॉजी जो है ना, इसकी डिमांड अभी बढ़ेगी आगे चलकर। तो आप सभी के लिए काफ़ी सुनहरा अवसर, अगर आप साइकोलॉजी के अंदर अपनी बीए करते हो और आगे अपनी जो मास्टर्स डिग्री वो भी साइकोलॉजी के अंदर आप लोग करें तो काफ़ी अच्छा इसका स्कोप जो है वो देखने को भविष्य में मिलेगा। पॉलिटिकल साइंस काफ़ी अच्छा सब्जेक्ट है, सोशियोलॉजी जिसको हम समाजशास्त्र के नाम से भी जानते हैं, ये भी एक अच्छा सब्जेक्ट है। लाइब्रेरी साइंस, लाइब्रेरी साइंस की टेक्नोलॉजी के अंदर अभी देखो काफ़ी सारी डिमांड्स भी आ रही है। अभी काफ़ी सारी सरकारी जो नौकरियां हैं उनके अंदर भी लाइब्रेरी जो साइंस है उनको मान्यता दी जा रही है, यानी उनको अहमियत दी जा रही है, तो आपके लिए एक अच्छा स्कोप हो सकता है। फिर मैं बात करता हूँ देखो पीसीएम, अगर मैं बात करूँ आपके पास है साइंस, यानी अगर आप बैचलर ऑफ साइंस करना चाहते हैं, साइंस फील्ड से अगर आप बैचलर डिग्री अपनी करना चाहते हैं, तब आपके पास स्कोप क्या है। आप पीसीएम यानी फिजिक्स केमिस्ट्री मैथ्स के साथ में कर सकते हैं, आप पीसीबी यानी फिजिक्स केमिस्ट्री और बायोलॉजी के साथ में कर सकते हैं, कंप्यूटर साइंस में आप लोग जा सकते हैं, हॉर्टिकल्चर के अंदर आप लोग जा सकते हैं, बायोकेमिस्ट्री के अंदर आप लोग जा सकते हैं, माइक्रोबायोलॉजी के अंदर आप लोग जा सकते हैं। तो ये बहुत सारे आपके पास संभावना निकल कर आती है। अगर आप बैचलर ऑफ साइंस भी बनना चाहते हैं, बैचलर ऑफ साइंस की डिग्री अगर आप लोग लेना चाहते हैं, तो ये अपार संभावना आपके पास होती है। फिर मैं देखो मेरे प्यारे साथियों बात करता हूँ आपसे बीकॉम। अगर आप कॉमर्स के सेक्टर में जाना चाहते हैं तो इस कॉमर्स के सेक्टर में देखो एक मेरे से थोड़ी सी मिस्टेक होगी, इसको मैं हटा दूं, अदरवाइज आप में से कई कॉमर्स के जो मेरे प्यारे साथी है वो मुझसे हो सकता है कि थोड़ा बैर बना ले कि आपने बीकॉम को काट कैसे दिया। एक्चुअली ये गलती से जो है पेन चल गया था, यहाँ पे एरो लग गया था, इसके ऊपर क्रॉस लग गया था। तो देखो बीकॉम के अंदर अगर आप जाना चाहें तो यहाँ पर आपके पास देखो कंप्यूटर्स के अंदर आप लोग स्पेशलाइजेशन अपना कर सकते हो, मतलब बीकॉम के अंदर आपके पास अगर कंप्यूटर तो आपके पास काफ़ी अच्छा स्कोप है। बैंकिंग जो मैनेजमेंट होते हैं उसके अंदर आप देखो अपने जो किस्मत है उसको आजमा सकते हो, टैक्स प्रोसेसिंग के अंदर आप लोग जा सकते हो, बहुत सारी चीज़ें आपके पास उसमें और भी निकल कर आती है। तो ये सब कुछ आपके सामने जो पूरा लेखा जोखा था, जो लगभग अपन को मोटा मोटी पूरा अंदाजा देता है, वो आपके सामने मैंने रखा डिग्री के अंदर। आगे चलते हैं। अब देखो बात करते हैं कुछ डुअल डिग्री कोर्सेज भी होते हैं। डुअल डिग्री कोर्सेज से हमारा अर्थ क्या होता है कि आपको दो दो डिग्री एक साथ मिलेगी। आपकी जो ड्यूरेशन, अगर आप इन कोर्सेज को अलग अलग करते तो शायद थोड़ी ज़्यादा हो सकती थी, लेकिन चूंकि आपने दो कोर्सेज को एक साथ कर लिया, इंटीग्रेटेड कोर्स हम इसको बोलते हैं, तो इसमें क्या होता है कि आपकी कुछ एक साल का अंतर आ जाता है, कुछ एक साल आपकी बच जाती है। जैसे मैं बात करूँ यहाँ पे मोटा मोटी चार साल के जो कोर्सेज होते हैं, जैसे बी ए बी एड का आपने नाम सुना होगा आजकल, पहले तो बी एड क्या होती थी, दो साल की अलग से होती थी, आजकल भी उसको कर सकते हैं कुछ केसेस के अंदर, लेकिन अब इंटीग्रेटेड बी एड का अपन को ऑप्शन दे दिया कि अगर आप ट्वेल्थ के बाद ही ये सोच लें कि मुझे टीचर बनना है, मुझे बीएड करना है, तो ट्वेल्थ के बाद डायरेक्ट बीए बीएड का फॉर्म भराए, बीएससी बीएड का फॉर्म भराए, बीए इनका अगर आप फॉर्म भराते हैं तो आप इनके थ्रू क्या कर सकते हैं, जो बीएड है वो आपकी बैचलर डिग्री के साथ ही कर सकते हैं। तो इससे आपको देखो बेनिफिट होगा। पहले आप तीन साल के लिए करते थे अपने बीए, फिर दो साल के लिए करते थे आपकी बीएड, तो टोटल आपको पाँच साल देने पड़ते हैं। अब आपके मात्र चार साल के अंदर ये दोनों के दोनों डिग्री आपको मिलती है, तो काफ़ी अच्छी बात है, एक साल आपका बचता है। फिर आप बीए के साथ एलएलबी भी कर सकते हैं, बीकॉम के साथ आप एलएलबी कर सकते हैं। तो ये सारे क्या इंटीग्रेटेड कोर्सेज होते हैं जिनको हम लोग डुअल डिग्री कोर्सेज भी कहते हैं।
आगे चलते हैं। अब देखो, अब मैंने आप से कुछ प्यारे साथी डेली मुझसे पूछा करते थे कि सर एनडीए के बारे में कुछ बताओ, तो देखो ये आ गया आपका एनडीए। एनडीए यानी नेशनल डिफेंस अकेडमी। फिर से देखो थोड़ा क्रॉस हो गया तो आप लोग ये ना समझे कि मैंने इसको जानबूझ के किया होगा, नहीं ऐसा कुछ नहीं है, ठीक है। तो एनडीए के अंदर देखना आपके पास आर्मी में आप जा सकते हो, आप नेवी के थ्रू नेवी के अंदर जा सकते हो, एयरफोर्स के अंदर आप लोग जा सकते हो। एयरफोर्स में भी आपके पास देखो दो संभावनाएं बनती है। एयरफोर्स के अंदर मैंने आपको बताया भी था परसों हमारी वीडियो के अंदर, एयरफोर्स के अंदर आपके पास दो संभावनाएं कौन सी, एक तो आप एक्स ग्रुप जो है उसके अंदर जा सकते हो और जो दूसरा हमारा ग्रुप आता है जिसको हम लोग वाई ग्रुप बोलते हैं उसके अंदर आप लोग जा सकते हो। अब एक्स जो ग्रुप होता है वो मेजरली साइंस वालों के लिए होता है, जिसके अंदर जो टेक्निकल वर्क होते हैं वो होते हैं सारे के सारे, जिसमें आपको इंजीनियर बनाया जाता है, चार साल आपको प्रॉपर बीटेक करवाया जाएगा, उसके बाद आपको आपकी जो क्वालिफिकेशन है, आपकी जो स्किल्स है उसके अकॉर्डिंग आपको काम दिया जाता है। वाई जो ग्रुप होता है, इस वाई ग्रुप के अंदर मुख्यतः अपन बात करते हैं कि जो हमें फाइटिंग वगैरह जो काम होते हैं तो वो सारे के सारे काम इसमें दिए जाते हैं, तो ये भी अच्छा स्कोप है और ये दोनों के दोनों आपके लिए अच्छे स्कोप होते हैं अगर आप एयरफोर्स के अंदर जाना चाहें तो। इसके अलावा नेवी, आर्मी, ये दोनों के दोनों भाई हमारे देश की आ, ये डिफेंस सेवाएं हैं, तो डेफिनेटली आप इनके और अगर अग्रसर होना चाहें, आपकी इच्छा है तो डेफिनेटली आप लोग जाएँ, मैं आपको पूरा इसके लिए सपोर्ट करूँगा। आगे चलते हैं, अगर आपको टीचिंग की ओर जाना है 12th के बाद ही अपन बात करें, देखो बीएससी के बाद तो आप लोग बीएड वगैरह कर सकते हो, अगर आप टीचिंग की फील्ड में जाना चाहते हो और आप अगर सोचते हो कि मुझे तो भाई 12th के बाद ही कुछ ना कुछ करना है, तो देखो आपके पास ऑप्शन आते हैं, ये आपके पास डीएड का एक ऑप्शन आता है, आपके पास बीएसटीसी का ऑप्शन आता है, तो ये आपके पास कुछ ऑप्शन है जिनके जरिए अगर आपकी इंटरेस्ट जो है वो टीचिंग फील्ड की ओर है, अग्रसर आप होना चाहते हैं तो आप इनके थ्रू देखो जा सकते हैं वहाँ पर, ठीक है। फिर मैं देखो बात करता हूँ लास्ट में अदर्स की। अदर्स के अंदर देखो बहुत सारी चीज़ें आती है वैसे तो, लेकिन मुख्यतः जो चीज़ें हमें देखने को मिलती है फिर जो नहीं भी देखने को मिलती है लेकिन जो इन फ्यूचर बहुत ज़्यादा ट्रेंड में आने वाली है उनको देखो मैंने यहाँ पे सम्मिलित किया है। जैसे मैं बात करूँ देखो डिजाइनिंग, डिजाइनिंग के अंदर देखो अगर मैं बात करूँ आपसे तो देखो इसके अंदर fashion designing, interior designing, jewellery designing ये बहुत इंपॉर्टेंट है, इन फ्यूचर इनका बहुत अच्छा स्कोप देखो होने वाला है। फैशन डिजाइनिंग तो आप सभी समझते हैं, ये फैशन डिजाइनिंग मुख्यतः जनरली हम लोग जो समझते हैं वो अपने जो आ, कपड़े होते हैं, जो ड्रेसिंग्स होती है उसके अंदर फैशन डिजाइनिंग की अपन बात करते हैं, ये फिर शूज़ में हो सकती है, आपकी ड्रेसिंग में हो सकती है, ये किसी भी चीज़ में आपकी डिजाइनिंग जो है फैशन से रिलेटेड जो भी होते हैं, जिसके अंदर आपकी कैप तक डिजाइन आप लोग कर सकते हो, आप हेयर स्टाइल डिजाइन कर सकते हो, बहुत सारी चीज़ें इसके अंदर देखो आती है। फिर इंटीरियर डिजाइनिंग की मैं अगर बात करूँ तो इंटीरियर डिजाइनिंग से मोटा मोटे हमारा अर्थ ये होता है कि जब भी अपन किसी भवन या बिल्डिंग का निर्माण करते हैं तो उसकी जो इंटीरियर्स होते हैं वहाँ पर आप उसकी डिजाइनिंग को कैसा रखना चाहते हो, आप उसको कैसे आकर्षक बना सकते हो, ठीक है, कैसे उसको इंटरेस्टिंग दिखा सकते हो, तो वो सारा काम इसके अंदर आता है। ज्वेलरी डिजाइनिंग, ज्वेलरी डेफिनेटली ये तो एक काफ़ी अच्छा स्कोप होता है और काफ़ी मतलब मैं क्या कहूँ कि ये जो आ, कभी खत्म न होने वाले देखो स्कोप आते हैं वो इसके अंदर आते हैं। इसके बाद बात करो फिल्म मेकिंग, देखो मेरा पर्सनल इंटरेस्ट है इस फिल्म मेकिंग वाले इस पूरे फील्ड के अंदर। इसके अंदर देखो अगर आपकी इच्छा हो मेरी तरह कि भाई मुझे तो फिल्म की डायरेक्टरग्राफी करनी है, मुझे डायरेक्टर बनना अच्छा लगता है, तो आपके पास पूरा देखो डायरेक्शन का आप यहाँ पर कोर्स कर सकते हो 12th के बाद ही। ये सारे के सारे मैं आपको 12th के बाद ही बता रहा हूँ जो कुछ बता रहा हूँ। इसके बाद आप स्क्रीन राइटिंग का कोर्स कर सकते हो, स्क्रीन राइटिंग के लिए आप पढ़ सकते हो, सिनेमेटोग्राफी आप लोग सीख सकते हो, साउंड डिजाइनर आप लोग बन सकते हो, साउंड डिजाइनर की काफ़ी डिमांड्स होती है।
एडिटिंग आप लोग करके एडिटिंग के अंदर अपना भविष्य देख सकते हो। भाई जो आपको मैं इवन ये बताऊं कि जो नॉर्मल कोचिंग होती है जो कि ऑनलाइन अपना प्लेटफॉर्म चलाती है, उनको ये एडिटर एडिटर्स वगैरह, डायरेक्शन वगैरह, स्क्रीन राइटिंग वगैरह, सिनेमेटोग्राफी वगैरह, इनकी डिमांड होती है और ये आपको अच्छी खासी पगार भी देती है। और आने वाला जो पूरा फ्यूचर है हमारा वो आपको सभी को पता है टेक्नोलॉजी के ऊपर बेस्ड होने वाला, तो इन सबकी डिमांड बढ़ने वाली है। मैंने इस वीडियो के अंदर खाली उन्हीं टॉपिक्स को देखो, ज़्यादातर उन्हीं टॉपिक्स को सम्मिलित करने का प्रयास किया जो इन फ्यूचर हमारे लिए बहुत अच्छी डिमांड बनकर आएंगे और हम काफ़ी अच्छी तरीके से उनके अंदर अपना अप्लाई करके और अपना जो मैं क्या कहूँ जो फ्यूचर है उसको आप ब्राइट कर पाएंगे। ऐसे इसके अंदर देखो एक्शन भी आता है, ये सारी बातें इसके अंदर फिल्म मेकिंग के अंदर हम लोग देखते हैं। बात करता हूँ मैं लास्ट में मैनेजमेंट की, तो यहाँ पे देखो मैनेजमेंट के अंदर आप फाइनेंस मैनेजर की ओर जा सकते हो, इवेंट मैनेजमेंट की तरफ आप जा सकते हो, होटल मैनेजमेंट की तरफ आप जा सकते हो। इवेंट मैनेजमेंट ज़्यादा कोई पुराना स्कोप तो नहीं है, लेकिन ये इतना अच्छा स्कोप है कि अभी राइट नाउ इसकी हर जगह डिमांड है। अभी तो चलो कोरोना काल के कारण शादी वगैरह नहीं हो रही, लेकिन आप लोग देखते हो कि आजकल जहाँ कहीं भी कोई अच्छे पैसे वाले लोग होते हैं वो पूरा का पूरा इवेंट मैनेज करवाते हैं। जब भी महिला संगीत वगैरह होता है तो इस पूरे इवेंट को मैनेज करना, मतलब पूरी शादी को समारोह को मैनेज करना, केवल शादी की बात नहीं, जो भी कोई भी इवेंट होता है, मान लो कोई दशोटन का इवेंट है या फिर मान लो किसी राजनीतिक दल का कोई इवेंट है, तो उसको पूरे को मैनेज करने के लिए पूरा एक इवेंट मैनेजमेंट होता है जो कि पूरे प्रोग्राम को हैंडल करता है। इसी तरह से अगर आप किसी होटल की बात करें तो होटल के अंदर होटल मैनेजमेंट होता है पूरा का पूरा। अच्छी जगह अगर आप जाते हैं, अच्छी होटल में आप जाते हैं तो आपको पूरा वहाँ पर एक वेल मेंटेन एक पूरा एनवायरनमेंट दिखता है। तो वो सब कुछ इसी कारण हो पाता है क्योंकि वहाँ पर पूरा पूरा एक मैनेजमेंट है जो काम करता है। तो मेरे प्यारे साथियों, ये जो हमारी आज की पूरी वीडियो थी जिसके अंदर हम लोगों ने सभी ने देखो डिटेल से जानी है हर एक बात को कि क्या आपके पास क्लास 12th के बाद ही स्कोप्स निकल कर आते हैं, जो हो सकता है कि शायद अगर आपको पता नहीं हो तो आपको अपना जो फ्यूचर है वो सही फ्यूचर चुनने में थोड़ी सी दिक्कत आए। लेकिन इस वीडियो को देखने के बाद मैं आपसे ये आशा करता हूँ कि आप जो अपने फ्यूचर प्लान्स हैं उनको आप अपने अकॉर्डिंग डिजाइन कर पाएंगे। और उसके लिए आपको क्या करना है, डेफिनेटली उसको जानकारी जो है आप यूट्यूब पे जाएं, आप गूगल पे जाएं, आपको बहुत सारी अच्छी अच्छी देखो जानकारी वहाँ पर मिल जाएगी। और अगर आप एक बार वहाँ से जानकारी प्राप्त करके अपने फ्यूचर के अपने चॉइस के अकॉर्डिंग अगर आप डिजाइन करते हो तो डेफिनेटली आपका जो फ्यूचर वो ब्राइट होने वाला है, क्योंकि आप अपने इंटरेस्ट का काम जो है वो करेंगे इन फ्यूचर। ठीक है, तो आप सभी को लास्ट में thanks for watching. Hope this video added some more knowledge about your career and bright future. If it did then support us by sharing your knowledge, sharing this knowledge to each student, that is your friend, that is your colleague and everyone. ठीक है, आप जितना इसको शेयर करेंगे उतना ही नॉलेज जो आपको एक्सपेंड करने में मदद मिलेगी। और एक बार फिर से आप सभी से कहना चाहूँगा, अगर आप यहाँ पर चैनल पर नए हैं तो वीडियो को देखो लाइक करने के साथ साथ शेयर करना तो है ही है, साथ ही चैनल को सब्सक्राइब आप लोग करेंगे। और Insta Guruji ऑफिशियल जो कि हमारा टेलीग्राम अकाउंट है, आप यहाँ पे सॉरी जो हमारा इंस्टाग्राम अकाउंट है यहाँ पर जाकर आप मुझे फॉलो करें। फेसबुक जो हमारा पेज है Insta Guruji, इसको जाकर आप लोग लाइक करें। इसी के साथ आप सभी को आपके भावी भविष्य की शुभकामनाएं। धन्यवाद। जय हिंद, वंदे मातरम।